हेलो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि कस्टम क्लास कैसे ऐड करते हैं बॉडी में, और इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो पेज को जब हम एडिट करते हैं तो उसमें जो featuredimage होती है उसको हम अपने पेज पे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। ये हमारा होम पेज है, इसको मैं यहाँ से एडिट कर लेता हूँ। और यहाँ पे अगर मैं बिल्कुल बॉटम पे जाता हूँ, यहाँ पे राइट साइड पे, तो यहाँ पे featuredimage की ऑप्शन है हमारे पास। यहाँ पे मैं featuredimage सेट कर लेता हूँ, ये वाली इमेज। ठीक है, ये इमेज हमारे पास यहाँ पे आ गई है और इसको मैं अपडेट कर देता हूँ पेज को। तो अभी मैं पेज को रिफ़्रेश करूँगा तो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं हुआ है। होम पेज के लिए हमने यहाँ पे एक टेम्पलेट यूज़ किया था, होम टेम्पलेट। ठीक है, तो अभी हमें होम टेम्पलेट के अंदर कुछ कोड लिखना पड़ेगा इमेज को शो करने के लिए। तो चलिए चलते हैं हम अपने होम टेम्पलेट पे। टेम्पलेट्स हमारे यहाँ पे हैं, होम टेम्पलेट। यहाँ पे मैं पीएचपी स्टार्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ, इमेज सोर्स। और यहाँ पे मैं WordPress का प्री डिफाइंड फंक्शन है W P get attachment attachment image source, ये फंक्शन है। और इस फंक्शन के अंदर हम गेट करेंगे get post thumbnailimage post ID आएगा, यहाँ पे आईडी गेट करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे हम गेट दी आईडी। ठीक है, तो अभी हम देखते हैं कि हमें हमारे पास इस इमेज सोर्स में क्या मिला है हमें। इसको मैं प्रिंट आर करके देख लेता हूँ एक बार। ठीक है, यहाँ पे मैं पेज को रिफ़्रेश करता हूँ तो देखिए यहाँ पे हमारे पास जो इसकी ज़ीरो की है उसमें उसका you are U R L आ गया है। तो हम इसको ज़ीरो से गेट कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक इमेज टैग लेता हूँ, image S R C alt. ठीक है, और इसके अंदर सोर्स के अंदर मैं यहाँ पे पी एच पी स्टार्ट करता हूँ, इको करवा लेता हूँ हमारे वेरिएबल को। हमारा वेरिएबल का नाम है इमेज सोर्स। प्रिंट आर को मैं डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे मैं वेरिएबल मैंने ऐड कर दिया और यहाँ पे मैंने PHP को क्लोज़ कर दिया। तो चलिए देखते हैं हमारे पास इमेज आई है या नहीं आई। इमेज हमारे पास यहाँ पे नहीं आई है क्योंकि हमने यहाँ पे ज़ीरो नहीं लिखा। ज़ीरो ज़ीरो की में आ रही थी ना वो यूआरएल जो हमारे पास आ रहा था वो ज़ीरो में आ रहा था। ठीक है, अब मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ। देखिए हमारे पास ये इमेज आ गई है। तो अब हम पेज में कोई भी इमेज यहाँ पे यहाँ पे ऐड करेंगे तो वो यहाँ पे आ जाएगी, यहाँ पे शो हो जाएगी हमारे पास। अब मुझे ये वाली इमेज इस सेक्शन के जो हमारे पास ये बैनर सेक्शन है इसके बैकग्राउंड में चाहिए मुझे। तो हम क्या करेंगे, तो ये जो हमारे पास ये जो बैनर सेक्शन है ये हमारे पास Shortcode से आ रहा है, जो कि हमने Shortcode से बनाया था। तो हम इसको, इस कोड को हम Shortcode में ही ऐड करेंगे। Shortcode कहाँ है हमारा? Shortcode हमारा फंक्शन डॉट पी एच पी में है, ये रहा होम बैनर। ठीक है, तो हम उस कोड को यहाँ पे, इस कोड को हम वहाँ पे ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमारी फंक्शन फाइल में यहाँ पे ऐड कर देता हूँ मैं। और मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं मुझे फिर वो इमेज एज ए बैकग्राउंड चाहिए, तो फिर मैं यहाँ पे स्टाइल टैग ऐड करूँगा। स्टाइल टैग ऐड किया मैंने, यहाँ पे मैं लिखूँगा बैकग्राउंड बैकग्राउंड इमेज यूआरएल, और यहाँ पे मैं इसको कंकनेट कंकैटिनेट कर दूँगा इस वेरिएबल को, और यहाँ पे मैं ज़ीरो लिख दूँगा। ज़ीरो हमारा यूआरएल है। ठीक है, आ, तो अब मैं क्या करता हूँ, इसको सेव कर देता हूँ। और यहाँ से जो हमने होम टेम्पलेट के अंदर कोड ये इमेज ऐड की थी, ये वाला कोड ऐड किया था, इसको मैं हटा देता हूँ एक बार के लिए। तो अब देखते हैं हमारे पास बैकग्राउंड इमेज आई है या नहीं। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे बैकग्राउंड इमेज आ गई है बैनर के पीछे, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ क्लासेस ऐड कर देता हूँ जिससे हमें ये बैकग्राउंड इमेज हमारी सेट हो जाए। तो उसके लिए मैंने CSS में क्लासेस पहले से ही ऐड कर रखी हैं, जो कि मैं यहाँ ऐड कर देता हूँ। बीजी, जहाँ पे भी हमारी बीजी इमेज आएगी, ओवरले लगा देता हूँ एक इसमें, और मुझे यहाँ पे ओवरले लाइट कलर का चाहिए है क्योंकि हमारा जो टेक्स्ट है वो डार्क है। ये क्लासेस मैंने ऐड कर दी है। मैं रिफ़्रेश करता हूँ पेज को, तो ये देखिए हमने इमेज को एज ए बैकग्राउंड सेट कर दिया है। अब अगर मैं यहाँ से अपनी इमेज को चेंज करता हूँ, या इसको रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से मैं दूसरी इमेज यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे वैसे कोई बड़ी इमेज तो है नहीं है, आ, ये इस इमेज को यूज़ कर लेता हूँ मैं फ़िलहाल के लिए, और इसको यहाँ से अपडेट कर देता हूँ।
और मैं यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ तो ये देखिए हमारी बैकग्राउंड चेंज हो गई है। तो ऐसे करके हम अपने featuredimage है जो उसको हम अपने होम पेज पे यहाँ पर किसी भी पेज पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। So thank you so much friends. आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को, ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस का अपडेट मिल सके। Thank you so much, all the best.